हेलो फ्रेंट्स फ्रेंट्स जैसे कि आप जानते हो बी एड वर्सस बीटी से से रिलेटेड आज बहुत ही एक इंपॉर्टिन्ट मामला जो है सुप्रिम कोट में सुनवाई हो थी और आप लोग को मैंने बताया था कि किस तरह से ये मामला जो है हर बीएड अभ्यारतियों के एक लास्ट चांस है लास्ट ओप है उसे से रिलेटेड ये इंपॉर्मेशन है मैं आपको बता दू कि आज 11 दिसंबर को जो है अरनव घोस वाले मामले की सुनवाई होनी थी लेकिं सुनवाई नहीं हो पाई है क्या है रीजन वो सब समझेंगे और आगे जो है सुनवाई क अब तक हो सकती है इसे भी बताएंगे अगर चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन को हिट कर देना मैं आपको बता दू कि आगरा इंवस्टी का पेड़ क्लास जो है स्टार्ट हो चुका है और इस पर पेड़ क्लास हमारे एक केस जो है अरनाव घोस का अरनाव घोस वाले केस में मैं आपको बताओं तो यह चाहे एंपी हो मध्य परदेश का केस हो उसमें भी जो है इस केस का जिक्र हुआ एज जस्टिस शिल नागू ने जो है क्लियरली बोला कि अगर यह केस क्लियरिफिकेशन के लिए सेम बेंच में सुप्रिम कोट में गया हुआ है तो हमें इसके लिए जो है उन्होंने अपने केस का डेट आगे भराया उनका जो है अब जन्वरी में आप केस को समाई होनी है उन्होंने date दे दिया है इस case को अब इस तरह से जो है center में रखा जा रहा है अब ये क्यों रखा जा रहा है ये सारा detail हम आपको already दे चुके हैं कि इसमें जो है 11 अगस 2023 के फैसले के लिए clarification मांगा गया है कि वो फैसला जो है कब से लागू होगा retrospective होगा या फिर 11 अगस के बा बाहर किया गया है जो चटी चरण की वेकेंसिती बिहार की वो इस student directly effect हो रहा है क्योंकि उनको तो छटी चरण से हटा लिया गया दो साल से नौकरी कर रहे थे वो सोचों उनको हटाया गया है तो उन पर क्या ही बीत रही होगी और उन लोगों का पूरी तरीके से hope यही case बन 1223 का tentative date दिया गया था tentative date का मतलब होता है संभावित date और संभावित इसको इसलिए बोला जाता है कि यह chance है कि उस दिन case होगा अगर लिस्टेड हुआ तो तो आग जो अर्नागोंस वाला case है वो लिस्टेड नहीं हो पाया और नहीं होने की वज़स से ही जो है इस case की सुन नहीं दिखाई दे रहा होगा यहां पर कोई date नहीं दिखाई दे रहा है जहां पर पहले 11 December का date दिखाई दे रहा था क्योंकि आज के दिन इस case को list नहीं किया गया है, reason इसके जो है, देखो आपको एक बात बता दिया जाए, जब भी भी tentative date दिया जाता है, तो ये आप fix नहीं मान सकते हो, कि उसी दिन सुनवाई हो जाएगी, आपको एक दिन पहले case को list कर दिया जाता है, जिसमें item number, मतब कि इस number जो है, सभी चीज़े आ जाती है, किस court में सुना जाएगा, court number क्या होगा, ये सभी चीज़े आ जाती है, कल नहीं आया तो chance तो लगी रहा था, ये list नहीं हुआ है, और list नहीं हुआ है, इसकी वज़े से सुनवाई नहीं हो रही है, अब इसका reason जो है, अनुवान को सुरक्षित रखा गया था, और आज ये फैसला आएगा, जिसमें national, international, सभी लोगों की आखी जो है, बनी हुई है, इसी के उपर, और ये काफी important है, तो ऐसा अनुमान लगाए जा रहा है, कि इसकी वज़े से हो सकता है, कि अरनाव घोस वाले मामले की सुरुआई नहीं ह इसका जो है, डेट कब तक आएगा, सबसे तो important यहीं कोशन है, कि अब इसका डेट कब आएगा, जबी भी डेट आए, आपको इसी चैनल के माध्यम से इंफर्म किया जाएगा, इसका डेट जो आने के चांसे है, क्योंकि अब ये केस जो है, हर जगह से एक मेन पॉइंट प और जो पहले से जो चल रही थी, जो मामला जो है, पहले से जो चल रहा था, वो भी अब इससे जुड़ चुका है, वो सभी चीजें जो है, इससे कनेक्ट हो गई है, तो इसको जो लास्ट इसकी सुनवाई हुई, उसमें इसको जो है, आप जानते हो कि CGI कोट में जो है, से इस गड़ में भी जो है मामला फसा हुआ है इन सभी मामले में और खास करके बिहार का मामला चाहे वो सिक्स फेज वाला हो जाए या सेवन फेज हो हर मामला जो है इसमें फसा हुआ है और ये मामले की क्लियरिटी जो है इसी केस के बाद मिलेगी इस केस में मांग सिर्फ इतना हुआ है कि आप 11 अगस 2023 का फैसला कब से लागू किया जाए ये क्लियर कर दीजे इस पर चर्चा हैं बहुत सारी होंगी आर्गुमेंट बहुत सारे होंगे इसलिए इस केस को जल्दी बाजी में जो है सुना करते हैंね कर दो